बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। तो आज आप लोग सीखेंगे क्लास इलेवेंथ का प्रश्नावली 3.3। अगर आपने इससे पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देखिएगा। हम त्रिकोणमिति फलन का प्रश्नावली 3.3 आपको सिखाएंगे। अगर इससे पहले वाले वीडियो को नहीं देखें तो उसको ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए, जैसे क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन क्या है क्लास इलेवेंथ का त्रिकोणमिति फलन प्रश्नावली 3.3 सिद्ध कीजिए sine square pi by six plus cos square pi by three minus tan square pi by four is equal to minus one by two. तो चलिए प्रूव करते हैं। सबसे पहले पाई बाई सिक्स जो है इसको हम इसको हम बदलते हैं, इसको हम बदलेंगे। चलिए देखिए पाई बाई सिक्स है तो पाई बाई सिक्स को अंश के रूप में बदलेंगे, यानी अंश के रूप में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, पाई को क्या लिखते हैं 180 अंश, 180 अंश बराबर छः, पाई का मान क्या होता है 180 अंश, 180 अंश बटे छः करेंगे तो क्या हो जाएगा 30 अंश आएगा। तो यहाँ से देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करते हुए राइट हैंड साइड ले आएंगे तो ये लेफ्ट हैंड साइड हो गया और ये क्या है राइट हैंड साइड है। तो लेफ्ट हैंड साइड यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू देखिए sine square pi by six को क्या लिख सकते हैं तीस अंश, तो तीस अंश हो गया plus cos square pi by three यानी देखिए पाई बाई थ्री, तो पाई कितने बराबर होता है एक सौ अस्सी अंश बटे थ्री हो जाएगा, तो यहाँ से साठ अंश आएगा। तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा साठ अंश हो गया, minus tan square pi by four, देखिए पाई बाई फोर को क्या कर सकते हैं पाई बाई फोर यानी एक सौ अस्सी अंश बटे चार, तो भाग कर देंगे पैंतालीस अंश आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए क्या हो गया पैंतालीस अंश हो गया। सिंपल तरीके से आपने क्या किया, सबसे पहले जो रेडियन में दिया था उसको आपने अंश के रूप में बनाया। तो उसके बाद चलिए इसको सॉल्व करेंगे। देखिए साइन स्क्वायर तीस अंश है तो आप इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं, साइन तीस अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं प्लस कास साठ अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं माइनस टेन पैंतालीस अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अगर आपको साइन तीस कास तीस टेन पैंतालीस या किसी का भी मान अगर आपको याद ना हो तो उसका ट्रिक हमने बताया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से सीख सकते हैं। तो चलिए देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए साइन तीस अंश का मान, देखिए साइन तीस अंश का मान क्या होता है, देखिए साइन तीस अंश का मान, साइन तीस अंश का मान क्या होता है एक बटे दो होता है। कास साठ अंश का मान क्या होता है, कास साठ अंश का मान होता है एक बटे दो। और देखिए और टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, एक होता है। देखिए टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है। तो देखिए साइन तीस अंश का मान क्या हो जाएगा, साइन तीस अंश का मान एक बटे दो का होल स्क्वायर हो गया, प्लस साइन कास साठ अंश का मान क्या हो जाएगा, कास साठ अंश का मान एक बटे दो का होल स्क्वायर हो गया, माइनस टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है तो एक का होल स्क्वायर। बस सिंपल तरीके से कैलकुलेशन करेंगे तो एक बटे चार हो जाएगा प्लस एक बटे चार हो जाएगा माइनस एक हो जाएगा। अब देखिए भिन्न का जोड़ बन गया है और माइनस एक करना, अगर आपको भिन्न के जोड़ में भी प्रॉब्लम है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप सीख सकते हैं। तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए is equal to this imply, देखिए क्या हो जाएगा, एक बटे चार प्लस एक बटे चार करेंगे तो दो बटे चार हो जाएगा, माइनस का एक हो गया। इसको सॉल्व करेंगे, देखिए is equal to क्या हो जाएगा, दो इकन्नम दो, देखिए दो इकन्नम दो, दो दूना चार, तो एक बटे दो माइनस एक, तो एक बटे दो माइनस एक इसको घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का एक बटे दो, जो कि यही क्या है, राइट हैंड साइड है। तो आशा करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। इस प्रकार आप बिल्कुल सिंपल तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले जो ये रेडियन में दिया गया था तो हमने इसको अंश के रूप में बनाया, अंश के रूप में बनाने के बाद तीस अंश, साठ अंश, पैंतालीस अंश का मान रखकर थोड़ा सा कैलकुलेशन कर दिया तो left hand side is equal to right hand side आ गया। तो आशा करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। हम आशा करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। समझ में आया हो तो लाइक करिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चलिए फिर दूसरा क्वेश्चन देखिए। दूसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए दूसरा क्वेश्चन दिया गया है two sine square pi by six plus cosec square seven pi by six और क्या दिया गया है cos square pi by three, और प्रूफ क्या करना है थ्री बाई टू। तो सिंपल तरीके से आप क्या करेंगे, जो रेडियन में है इसको आप थीटा के रूप में बदलेंगे। तो देखिए क्या है, ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये क्या है, राइट हैंड साइड है। आपको लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करते हुए राइट हैंड साइड ले आना है। तो देखिए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, two sine square pi by six को इसको क्या लिख सकते हैं, टू साइन स्क्वायर तीस अंश लिख सकते हैं, plus cosec cosec square seven pi by six को क्या लिख सकते हैं, pi plus pi by six. ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि pi plus pi pi plus pi by six यानी एक सौ अस्सी अंश प्लस थीटा, इसको हम अप्लाई करेंगे तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा और क्या हो गया, cos square pi by three यानी साठ अंश बराबर, सॉरी इज इक्वल टू यहाँ बराबर हो जाएगा। देखिए साइन स्क्वायर इसको क्या लिख सकते हैं, टू साइन तीस अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, प्लस इसको क्या लिख सकते हैं, cosec Cosec pi plus pi by six पूरे का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और ये क्या लिख सकते हैं, कॉस साठ अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। बस सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करेंगे, देखिए क्या हो जाएगा। इसको एक बार वैसे ही लिख देते हैं, टू साइन तीस अंश का होल स्क्वायर प्लस कॉसेक एक सौ अस्सी अंश plus theta is equal to क्या होता है, कॉसेक एक सौ अस्सी अंश थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, minus cosec pi by six हो जाएगा। ये क्या है, एक सौ अस्सी अंश, इसको अगर आप एक सौ अस्सी अंश भी लिख देते हैं, देखिए इस प्रकार अगर आप एक सौ अस्सी अंश लिख देंगे पाई की जगह पर, पाई इज इक्वल टू एक सौ अस्सी अंश होता है, तो एक सौ अस्सी अंश plus theta is equal to क्या हो जाएगा, माइनस कॉसेक थीटा। तो इसको आप कोष्टक में करके इसका होल स्क्वायर लिख दीजिए और क्या हो जाएगा, कॉस साठ अंश का होल स्क्वायर। बस सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। टू साइन तीस अंश का मान क्या होता है, एक बटे दो का होल स्क्वायर हो गया। कॉसेक तीस अंश बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे साइन तीस अंश। तो साइन तीस अंश का मान क्या होता है, साइन तीस अंश का मान एक बटे दो होता है, तो ऊपर चला जाएगा यानी दो। कॉसेक तीस अंश का मान क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। इसको पाई बाई सिक्स, इसको हम डायरेक्ट लिख देते हैं तीस अंश, एक स्टेप ना बढ़कर यहीं डायरेक्ट कर देते हैं, आप भी कर सकते हैं। तो देखिए क्या हो जाएगा, माइनस कॉसेक तीस अंश का मान क्या हो जाएगा, दो, तो माइनस दो का होल स्क्वायर हो गया। और कॉस साठ अंश का मान क्या होता है, कॉस साठ अंश का मान होता है एक बटे दो, तो गुणे करके एक बटे दो का होल स्क्वायर। बस इसको सॉल्व करेंगे, देखिए क्या हो जाएगा, दो हो गया गुणे एक बटे चार हो गया और ये प्लस का क्या हो जाएगा, प्लस का चार हो गया और गुणे क्या हो जाएगा, गुणे हो जाएगा एक बटे चार। बस सिंपल तरीके से कैलकुलेशन करेंगे। देखिए दो एक अन्नम दो, दो दूना चार, चार से चार कैंसिल, तो यहाँ से देखिए इज इक्वल टू क्या निकल कर आएगा, इज इक्वल टू यहाँ क्या हो गया, एक बटे दो प्लस एक, इसको जोड़ देंगे तो तीन बटे दो यानी राइट हैंड साइड आ गया। तो आशा करते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा भी आप बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ गए होंगे। इस प्रकार आप बिल्कुल सिंपल तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए नंबर तीसरा क्वेश्चन देखिए। नंबर तीसरा क्वेश्चन क्या है उसको भी आप बिल्कुल सिंपल तरीके से करेंगे। चलिए देखिए, समझ में आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए नंबर तीसरा क्वेश्चन देखिए। नंबर तीसरा क्वेश्चन क्या है, नंबर तीसरा क्वेश्चन है cot square pi by six plus cosec Cosec pi by five pi by six और plus three tan square pi by six is equal to six proof करना है। तो देखिए क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है, ये क्या है, राइट हैंड साइड है। तो लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करते हुए राइट हैंड साइड ले आएंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, इसको क्या लिख सकते हैं, काट तीस अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और plus cosec five pi by four को क्या लिख सकते हैं, cosec five pi by six को क्या लिख सकते हैं, देखिए फाइव गुणे पाई का मान एक सौ अस्सी अंश बटे छः, छः कन्नम छः, छः त्रिक अठारह यानी एक सौ पचास, एक सौ पचास को क्या लिख सकते हैं, कॉसेक, कॉसेक नब्बे अंश प्लस थीटा यानी साठ अंश हो जाएगा। तो यहाँ से नब्बे अंश plus theta is equal to क्या होता है, कॉसेक नब्बे अंश plus theta is equal to क्या होता है, is equal to sec theta होता है। तो सेक साठ अंश हो जाएगा बस। तो इसकी जगह पर आप डायरेक्ट क्या लिख देंगे, इसकी जगह पर आप डायरेक्ट कॉसेक की जगह पर सेक साठ अंश लिख देंगे। इस प्रकार आप कहीं पर कैलकुलेशन करेंगे, लिख देंगे plus three, three tan pi by six यानी तीस अंश का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। देखिए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, काट तीस अंश का मान क्या हो जाएगा, काट तीस अंश का मान क्या लिख सकते हैं, काट तीस अंश इज इक्वल टू लिख सकते हैं कॉस, कॉस तीस अंश बटे साइन तीस अंश। तो यहाँ से देखिए कॉस तीस अंश का मान क्या होता है, अंडर रूट तीन बटे दो होता है बटे एक बटे दो होता है। तो यहाँ से अंडर रूट तीन आ जाएगा, तो अंडर रूट तीन का होल स्क्वायर हो गया प्लस सेक साठ अंश का मान क्या होता है, सेक साठ अंश यानी कॉस, देखिए सेक साठ अंश, तो सेक साठ अंश बराबर क्या हो जाएगा, वन बाई कॉस साठ अंश। तो कॉस साठ अंश का मान क्या होता है, कॉस साठ अंश का मान होता है वन बाई टू, तो वहाँ से दो निकल कर आएगा, तो ये दो हो गया प्लस टेन तीस अंश का मान क्या होता है, टेन तीस अंश का मान होता है, देखिए साइन तीस, ऐसे आप निकाल सकते हैं, साइन तीस बटे कॉस तीस, तो साइन तीस अंश का मान क्या होता है, one by two by one by root, root three by two, तो यहाँ से कैंसिल यानी वन बाई रूट थ्री, तो देखिए थ्री और वन बाई रूट थ्री हो गया का होल स्क्वायर। बस सिंपल तरीके से इस प्रकार करेंगे तो थ्री हो गया प्लस दो हो गया प्लस ये देखिए थ्री गुणे one by one by three हो गया, तो थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो यहाँ से देखिए तीन प्लस दो प्लस एक इज इक्वल टू छः, एक इज इक्वल टू छः, यही क्या है, राइट हैंड साइड है। तो आशा करते हैं तीनों क्वेश्चन आप बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ गए होंगे और इस प्रकार बिल्कुल आसानी से क्वेश्चनों को समझ सकते हैं। तो चलिए आगे वाले क्वेश्चन हम अगले पार्ट में आपको बताएंगे। तो आशा करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा, समझ में आया हो तो लाइक करिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, भारत माता की जय।